नमस्कार दोस्तों, आप सबकी बहाली पर विधान परिषद में हुई बहस और स्वास्थ्य मंत्री जी ने किया बड़ा ऐलान आप सबके बहाली को लेकर। क्या कुछ है होने वाले आप लोगों की बहाली को लेकर, कब से नियुक्ति प्रक्रिया शुरू किए जाएंगे? जैसे कि मंगल पांडे जी ने, जो हमारे स्वास्थ्य मंत्री जी ने हैं, उन्होंने बड़ा ऐलान कर दिया है आप लोगों के बहाली को लेकर। कितने पदों पर बहाली का ऐलान किया गया है और इसको लेकर ऑफिशियली जानकारी भी आ चुके हैं, इनके बारे में भी हम लोग डिटेल्स में जानने वाले हैं। और आप लोगों का बहाली अब इतना नज़दीक आ चुका है, बहुत जल्द आप लोगों की प्रोसेस शुरू होने वाले हैं। तो ऐसे में आप लोगों का तैयारी बेहतर होना चाहिए, तभी आपका रिजल्ट होगा। और इसके लिए आप लोगों का डेली क्लासेज हो रहे हैं। आप लोग इस नंबर पर कॉल करके, व्हाट्सअप करके क्लास और नोट्स ले सकते हैं। इसमें कि आपको नोट्स मिल जाते हैं जैसे आप क्लास में ज्वाइन करते हैं, और डेली आपको क्लासेज मिलते रहते हैं। तो अब आप लोग लेट बिल्कुल भी नहीं करिए, क्योंकि अब आप लोगों का बहाली जल्द आने वाले हैं और आपका तैयारी होना चाहिए, तभी जाकर आपका एग्ज़ाम निकलेगा। तो फटाफट आप लोग इस नंबर पर व्हाट्सअप करके, कॉल करके क्लास में जुड़ जाइए। बहुत ही कम चार्ज में आप लोगों को क्लास और नोट्स सारा कुछ मिल रहे हैं, जो कि आपको एग्ज़ाम तक क्लास चलने वाले हैं। इसमें क्या कुछ हुआ तो जैसे कि विधान परिषद में स्वास्थ्य मंत्री जी ने राजद सदस्य के बहस को चुनौती दी। आप लोगों के बहाली को लेकर विधान परिषद में जो चर्चाएं हुए उसको लेकर स्वास्थ्य मंत्री जी ने आ, अपने आ, बहस के दौरान इसकी चुनौती भी दी और ऐलान भी किए हैं बहाली को लेकर। जैसे कि सत्रह हज़ार स्वा जो स्वास्थ्य विभाग में पदों पर बहाली है, उसकी भर्ती की जो प्रक्रिया है वो जल्द शुरू होने जा रहे हैं। ये मतलब कि आपको हम बता दें कि ये एएनएम को छोड़ के सत्रह हज़ार बहालियाँ है। इसमें यदि हम बात करें तो इसमें आप देख सकते हैं कि चिकित्सा पदाधिकारी का छत्तीस सौ है। उसके बाद इसी तरीके से सारे का आपको यहाँ पर आ, जो सीट का कैटेगरी है उसका वितरण देखने को मिल सकते हैं। DRESSER का जो वही है उतना ही जिक्र किया गया है, तैंतीस से छब्बीस पोस्ट। और ANM GNM वाले बिल्कुल भी निश्चिंत रहे, आप लोगों का पंद्रह हज़ार और छः हज़ार, पंद्रह हज़ार एएनएम का, छः छः हज़ार से भी ज़्यादा, बासठ सौ से भी ज़्यादा है जीएनएम का। तो इतनी बहाली आप लोगों को तो होंगे ही होंगे। और ये सब है DRESSER, EGC, x ray technician, इन सारे पदों को लेकर भी अनाउंसमेंट हो चुका है। तो जल्द ही अब आप लोगों को फुल नोटिफिकेशन आप लोगों के बहाली को लेकर देखने को मिलने वाले हैं। और फुल नोटिफिकेशन आ जाएंगे तो आपके पास ज़्यादा समय रहेगा नहीं तैयारी का, इसलिए आप लोग अपनी तैयारी में पूरी तरह से लग जाइए, अपना हंड्रेड परसेंट दीजिए तैयारी में, निश्चित रूप से आपका एग्ज़ाम निकलेगा। और बेहतर तैयारी और वैकेंसी के रिगार्डिंग सारे इन्फॉर्मेशन के लिए आप लोग क्लास के ग्रुप में जुड़े रहिए। वहाँ पर कोई भी इन्फॉर्मेशन आपका बिल्कुल भी मिस नहीं होगा, सारे इन्फॉर्मेशन आपको टाइम टू टाइम मिलते रहते हैं। साथ ही आपके क्लासेज रेगुलर होते हैं, नोट्स भी मिलते हैं, चाहे आप ANM का ज्वाइन करते हैं ANM का नोट्स मिलेगा, GNM का क्लास ज्वाइन करते हैं GNM का मिलेगा, DRESSER का ज्वाइन करते हैं DRESSER का मिलेगा। तो ज़रूर आप लोग क्लास ज्वाइन कर लीजिएगा, आप लोगों को बहाली अब बहुत ही नज़दीक है।